नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
सुखाड़ का आकलन करने Ranchi पहुंची केंद्रीय टीम। Jharkhand के सुखाड़ क्षेत्र का मुआयना करने केंद्र की एक टीम सोमवार को Ranchi पहुंची है। टीम का नेतृत्व कर रही भारत सरकार के संयुक्त सचिव एस ने बताया है कि सबसे पहले केंद्रीय टीम राज्य सरकार के पदाधिकारियों के साथ बैठक करेगी। उसके बाद सुखाड़ क्षेत्र का दौरा कर यह तय करेगी कि जो लिस्ट राज्य सरकार द्वारा जारी किया गया है उस क्षेत्र की क्या स्थिति है। बता दें कि पूर्वी सिंहभूम और सिमडेगा को छोड़कर Jharkhand के 22 जिलों के 226 प्रखंड सूखाग्रस्त घोषित किए गए हैं, जिसको लेकर राज्य सरकार की ओर से केंद्र टीम समीक्षा सूखा राहत सहायता मद से 9000 करोड़ की मांग की जाएगी। भारत सरकार के संयुक्त सचिव एस ने बताया है कि राज्य सरकार से जनवरी से लेकर 13 जनवरी तक टीम Jharkhand के विभिन्न प्रखंडों का जायजा लेगी। जायजा लेने के बाद यह आकलन किया जाएगा कि राज्य सरकार की तरफ से जिन क्षेत्रों को सूखाग्रस्त घोषित किया गया है वहां की क्या स्थिति है। Jharkhand में कड़ाके की ठंड पड़ रही है, शीतलहर का प्रकोप भी है। लोगों का घर से निकलना दुर्लभ हो गया है, बच्चों के स्कूल भी बंद है। वहीं तापमान भी काफ़ी नीचे चल रहा है। राजधानी Ranchi के कांके इलाके का तापमान जीरो डिग्री तक गिर गया है। बता दें पूरे उत्तर भारत में हाड़ कांपने वाली ठंड पड़ रही है, इसका असर Jharkhand में भी दिख रहा है। आपको जानकर हैरानी होगी कि Ranchi के कांके इलाके में पारा जीरो तक पहुंच गया है। साल 2019 के बाद 9 जनवरी को कांके में जीरो डिग्री सेल्सियस तापमान रिकॉर्ड हुआ। बिरसा कृषि विश्वविद्यालय के मौसम विभाग के ऑब्जर्वेटरी में यह डाटा रिकॉर्ड हुआ है। नई नियोजन नीति Jharkhand बजट से पहले लाएगी Hemant सरकार। आगामी बजट सत्र से पहले Jharkhand की Hemant सरकार नई नियोजन नीति लाएगी, Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने दावा किया है। पार्टी के वरिष्ठ नेता सुप्रियो भट्टाचार्य ने पत्रकारों से बात करते हुए कहा है कि युवाओं के लिए नियोजन नीति अहम मुद्दा है, सरकार इसको लेकर गंभीर है। उम्मीद है कि बजट सत्र से पहले सरकार की नई नियोजन नीति तैयार हो जाएगी। इससे पहले श्री भट्टाचार्य ने पार्टी कार्यालय में पत्रकारों से बातचीत करते हुए केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह पर निशाना साधा। उन्होंने आरोप लगाते हुए कहा है कि जिस प्रकार से 7 जनवरी 2023 को श्री शाह ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के बारे में कहा वह निंदनीय है। राष्ट्रपति अनुकंपा पर नहीं बनी है। गृह मंत्री का बयान ऐसा है मानो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और भाजपा ने उन्हें अनुकंपा पर राष्ट्रपति पद पर बैठाया है। j tet सफल अभ्यर्थी फिर आंदोलन के मूड में। Jharkhand के j tet सफल अभ्यर्थी एक बार फिर आंदोलन करने के मूड में हैं। j tet सफल अभ्यर्थी अस्थायी नियुक्ति से नाराज हैं, वे अस्थायी नियुक्ति की मांग कर रहे हैं। इसके लिए उन्होंने चरणबद्ध आंदोलन करने की घोषणा की है। बता दें Jharkhand के पारा शिक्षक और गैर पारा j tet सफल अभ्यर्थी ने संयुक्त संघ बनाकर आंदोलन शुरू करने की योजना बनाई है। इसके लिए पारा शिक्षकों और गैर पारा j tet पास सफल अभ्यर्थी ने संयुक्त रूप से संघ का गठन किया है।
और मांगे पूरी नहीं होने पर चरणबद्ध आंदोलन की घोषणा की है। j tet सफल अभ्यर्थी शिक्षक नियुक्ति नियमावली 2012 के तहत नियुक्ति करने की मांग कर रहे हैं। उनका कहना है कि वर्ष 2012 में प्रारंभिक शिक्षक नियुक्ति नियमावली के आधार पर j tet की परीक्षा हुई और तेरह बार काउंसलिंग कर सभी की तिरानवे सौ वेतन पर नियुक्ति हुई, लेकिन उसी नियमावली के तहत 2016 में j tet पास अभ्यर्थियों को पहले भाजपा की सरकार ने ठगा और अब झामुमो के नेतृत्व वाली महागठबंधन की सरकार ठगने का काम कर रही है। जेबीवीएनएल का वसूली अभियान जारी रहेगा। वित्तीय कमी से जूझ रहे Jharkhand बिजली वितरण निगम लगातार घाटे में है। आंकड़ों के मुताबिक जेबीवीएनएल का घाटा चौहत्तर सौ करोड़ है। वित्तीय वर्ष 2020-21 में बाईस सौ करोड़, वित्तीय वर्ष 2021-22 में छब्बीस सौ करोड़ और 22-23 में पच्चीस सौ करोड़ है। इस आधार पर माना जा रहा है कि वर्ष 2023-24 में 100 यूनिट बिजली सब्सिडी की वजह से जेबीवीएनएल को भारी भरकम राशि की जरूरत होगी। आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया की राह पर चल रहे Jharkhand बिजली वितरण निगम इन दिनों बिजली बिल बकाया वसूली पर विशेष ध्यान देने में जुटी है, जिसके तहत पिछले दिसंबर महीने में राज्य भर में लक्ष्य से ज़्यादा और अभी तक के एक महीने में हुए राजस्व संग्रह में रिकॉर्ड बनाते हुए 510 करोड़ की उगाही की गई है। हजारीबाग में अंठावन हजार किसानों के ऋण माफी के लिए दस्तावेज सही। Jharkhand सरकार किसानों का केसीसी ऋण माफी के लिए प्रतिबद्ध है। यह जानकारी देते हुए पीटीएस राकेश कुमार ने बताया है कि ऋण माफी के लिए हजारीबाग जिले में मात्र अंठावन हजार किसान सही मिले। उनके सभी दस्तावेज सही हैं, जिन्हें कृषि ऋण माफी के लिए चयनित किया गया है। इनमें से इक्कीस हजार किसानों का भुगतान हो गया है अथवा प्रक्रियाधीन है। शेष सोलह हजार किसानों के भुगतान के लिए बैंक को सूची भेजी जा रही है। उन्होंने बताया है कि कुछ आवेदन निरस्त किए गए हैं। ऋण माफी के लिए दिए गए कई आवेदन निरस्त किए गए। इसका मुख्य कारण आवेदन का खाता आधार से लिंक नहीं है अथवा खाता और राशन कार्ड में नाम में भिन्नता है। इसके साथ ही एक राशन कार्ड पर एक से अधिक लाभुकों ने ऋण माफी के लिए दावा प्रस्तुत किया है। ऐसे आवेदनों को भी निरस्त कर दिया गया है। Ranchi में एक्स आर्मी मैन की पत्नी से पाँच लाख की छिनताई। Ranchi जिले के नामकुम थाना क्षेत्र स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से पैसा निकालकर घर जा रही एक्स आर्मी मैन की पत्नी गीता देवी से पाँच लाख रुपए की छिनताई कर ली गई। पीड़िता जोरार की रहने वाली है। बताया जा रहा है कि पीड़िता जैसे ही बैंक से पैसे निकालकर घर जा रही थी, वैसे ही बाइक सवार अपराधियों ने पैसा का बैग छीन लिया और फरार हो गए। पुलिस मामले की जांच में जुटी हुई है। जानकारी के अनुसार गीता देवी की बेटी की शादी 25 जनवरी को होनी है। शादी के लिए ही पैसा निकालने लगभग डेढ़ बजे वे नामकुम स्थित स्टेट बैंक ऑफ इंडिया पहुंची थी।
भोजन का अधिकार अभियान और नरेगा वाच ने वित्त मंत्री को सौंपा ज्ञापन। भोजन का अधिकार अभियान Jharkhand और नरेगा वाच ने Jharkhand के वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव को बजट से पहले एक ज्ञापन सौंपा है, जिसमें सरकार के वादों की याद दिलाई गई। कई अहम बिंदुओं पर सरकार को सुझाव भी दिए गए हैं। दोनों संस्थाओं ने सोमवार को राज्य के वित्त मंत्री को यह ज्ञापन सौंपा। इसमें स्कूलों और आंगनबाड़ी केंद्रों में हर दिन अंडा, पच्चीस सौ रुपये प्रति माह की बढ़ी हुई दर पर सभी को सामाजिक सुरक्षा पेंशन, ग्रीन कार्ड धारकों को खाद्यान्न राशन पाँच किलो प्रति व्यक्ति प्रति माह की नियमित आपूर्ति और प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना के तहत सभी बच्चों को मातृत्व लाभ के विस्तार की मांग की गई है। भोजन का अधिकार अभियान और नरेगा वाच के असरफी नंद प्रसाद, जेम्स हरेंज, ज्या द्रेज, परम अमिताभ और तारामणि साहू ने Jharkhand के वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव को संबोधित इस पत्र में लिखा है कि वर्ष 2023-24 के बजट की प्रत्याशा में हम आपको Jharkhand सरकार के कुछ अधूरे वादे की याद दिलाने के लिए यह पत्र लिखे हैं। पारसनाथ बचाओ महाजुटान 10 जनवरी को। मरांगबुरु पारसनाथ के मुद्दे पर मरांगबुरु पारसनाथ बचाओ आंदोलन के तहत मंगलवार को गिरिडीह जिले के मधुबन में महाजुटान होगा। क्षेत्र के आदिवासी मूलवासी पारसनाथ पर्वत में मरांगबुरु यानी आदिवासियों का प्रमुख धर्मगढ़ की रक्षा के लिए आंदोलन का शंखनाद करेंगे। ऐसे में इस महाजुटान कार्यक्रम को लेकर प्रशासन पूरी तरह से मुस्तैद है। पुलिस ने सोमवार को फ्लैग मार्च भी किया है। इधर Jharkhand दिसोम पार्टी के संस्थापक साल खान मुर्मू मधुबन पहुंचे हैं। पारसनाथ बचाओ महाजुटान कार्यक्रम की तैयारियों की उन्होंने समीक्षा की। खूंटी डबल मर्डर का खुलासा। खूंटी जिले के अड़की थाना क्षेत्र के बदानी गांव के गंगदा जंगल से 28 दिसंबर को बरामद दो अज्ञात शवों के मामले में पुलिस ने गुत्थी सुलझा ली है। नामकुम थाना क्षेत्र के बुतिया गांव निवासी संजय बड़ाइक उर्फ रवि बड़ाइक और रनिया के रामू सिंह की हत्या किसी और ने नहीं बल्कि संजय बड़ाइक के इन लिव इन में रह रही युवती जॉनी उर्फ मरियम ने ही की थी। इसी साल बनेगा क्रिटिकल केयर अस्पताल। केंद्र ने 50 बेड के 20 और 100 बेड के दो क्रिटिकल केयर अस्पताल के निर्माण की स्वीकृति दे दी है। इन क्रिटिकल केयर अस्पतालों का निर्माण वर्ष 2026 तक चरणबद्ध तरीके से होना है। इनमें जमशेदपुर और गिरिडीह में 100 बेड के अस्पताल की स्वीकृति साल 2025-26 के लिए मिली थी, लेकिन अब जमशेदपुर में 100 बेड के क्रिटिकल केयर अस्पताल का निर्माण चालू वित्तीय वर्ष 2022-23 में ही होगा। राज्य सरकार ने जमशेदपुर में इस अस्पताल का निर्माण 2022-23 में ही करने का अनुरोध केंद्र सरकार से किया था, जिस पर केंद्र ने स्वीकृति दे दी है। गिरिडीह में 100 बेड के अस्पताल का निर्माण 2025-26 में ही होगा।
जेएसएससी के बाद बाल विकास परियोजना के नाम पर फर्जी बहाली। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग की फर्जी वेबसाइट बनाकर फर्जी बहाली के आवेदन मांगे जाने के बाद अब बाल विकास परियोजना के नाम पर फर्जी बहाली का मामला सामने आया है। राज्य सरकार का एक फर्जी पत्र दिखाकर विभिन्न प्रखंडों में कॉन्ट्रैक्ट पर बहाली के नाम पर युवाओं को ठगा जा रहा है। मामला सामने आने के बाद समाज कल्याण निदेशक छवि रंजन ने वायरल पत्र को फर्जी बताते हुए इस तरह के किसी नियुक्ति का आदेश नहीं दिए जाने और उस पत्र को उनके कार्यालय से जारी नहीं होने की बात कही है। बता दें, इंटरनेट मीडिया पर वायरल हो रहे फर्जी पत्र निदेशक बाल विकास परियोजना, महिला एवं बाल विकास व सामाजिक सुरक्षा विभाग के नाम से जारी किया गया है। पुरानी पेंशन को लागू करने के लिए युवा दिवस पर रेल कर्मचारी देंगे धरना। नई पेंशन योजना समाप्त करने और पुरानी पेंशन योजना को लागू करने के लिए 12 जनवरी को युवा दिवस पर रेल कर्मी धरना प्रदर्शन करेंगे। रेल कर्मचारियों का आंदोलन all India men's federation AIRF के दिशा निर्देश पर ईस्ट सेंट्रल रेलवे कर्मचारी यूनियन के बैनर तले होगा। धरने को लेकर तैयारी शुरू कर दी गई है। यूनियन की धनबाद शाखा की ओर से बताया गया है कि युवा दिवस पर बड़ी संख्या में रेल कर्मचारी सड़क पर उतरेंगे, जिसमें युवा रेल कर्मचारी की बड़ी भागीदारी होगी। बढ़ रही हार्ट के मरीजों की संख्या। हार्ट अटैक के मरीजों की संख्या लगातार बढ़ रही है। यहाँ तक कि अब युवाओं में भी हृदय रोग संबंधी समस्याओं के मामले तेजी से बढ़ रहे हैं। रोग संबंधी लक्षणों की समय से पहचान बहुत जरूरी है। यदि छाती दर्द हो तो इसे हल्के में ना ले, बल्कि जल्द से जल्द किसी स्वास्थ्य केंद्र पर पहुंचकर ईसीजी कराएं ताकि दर्द का सही कारण जाना जा सके। यह कहना है शहर के वरिष्ठ हृदय रोग विशेषज्ञ डॉक्टर रवि रंजन का। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जैप तीन के पासिंग परेड में हुए शामिल। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन सोमवार को धनबाद में जैप तीन के पासिंग परेड में बतौर मुख्य अतिथि शामिल हुए। जैप के इस कार्यक्रम को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि राज्य को बेहतर दिशा देनी है तो राज्य को बेहतर व्यवस्था देनी होगी। उन्होंने कहा है कि जितने भी पुलिस लाइन और जैप मुख्यालयों का दो साल में जीर्णोद्धार करेंगे, वे राज्य की विधि व्यवस्था ठीक करने और महिला उत्पीड़न समाप्त करने के लिए नए जवान काम करेंगे। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने प्रशिक्षित होने वाले जवानों से कहा है कि यह प्रशिक्षण आपको चुनौतियों से लड़ने का काम देगा। काम के दौरान आपको तरह तरह की चुनौतियों से जूझना होगा। चौबीस सौ पैंतालीस नए जवानों में आठ सौ तेरह महिलाओं का होना राज्य के लिए शुभ संकेत है। कोर्ट फीस बढ़ोतरी के विरोध में हड़ताल जारी। Jharkhand स्टेट बार काउंसिल के आह्वान पर कोर्ट फीस में अप्रत्याशित व बेतहाशा वृद्धि को वापस लेने की मांग को लेकर 6 जनवरी से खूंटी जिला बार एसोसिएशन के लगभग 140 अधिवक्ता न्यायिक कार्यों से अलग हैं। हर दिन व्यवहार न्यायालय में लोग कोर्ट में हाजिरी देने आ रहे हैं, लेकिन उन्हें लौटना पड़ रहा है। खूंटी व्यवहार न्यायालय परिसर में भी सन्नाटा नजर आ रहा है। बता दें, खूंटी बार एसोसिएशन के महासचिव शैलेंद्र श्रीवास्तव ने बताया है कि हड़ताल जारी है। उन्होंने कहा है कि राज्य सरकार के निर्णय और Jharkhand स्टेट बार काउंसिल के फैसले पर खूंटी जिला बार एसोसिएशन की नज़र है।
कांग्रेस के Jharkhand प्रभारी आज आएंगे Ranchi. कांग्रेस के Jharkhand प्रभारी अविनाश पांडे मंगलवार को Ranchi पहुंच रहे हैं। तीन दिनों तक वे पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष, कार्यकारी अध्यक्ष, मंत्रियों समेत नवगठित कमेटियों के साथ बैठक करेंगे। इसमें संगठनात्मक मजबूती से लेकर राजनीतिक मामलों पर मंथन होगा। कांग्रेस के प्रभारी अविनाश पांडे मंगलवार की शाम Ranchi पहुंचेंगे। Ranchi पहुंचने के बाद प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर, कार्यकारी अध्यक्षों और कांग्रेस कोटे के चारों मंत्रियों के साथ बैठक करेंगे। इसमें वर्तमान राजनीतिक हालात पर चर्चा होगी। मातृ और शिशु मृत्यु दर को शून्य करने का निर्देश। स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव ने विभाग के पदाधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक में संस्थागत प्रसव की योजना पर जोर दिया। उन्होंने पदाधिकारियों से कहा है कि मातृ और शिशु मृत्यु दर को शून्य करने के लिए हर संभव उपाय करें। साथ ही संस्थागत प्रसव के आंकड़े स्वास्थ्य विभाग के पोर्टल पर हर हाल में अपलोड करने का निर्देश दिया है। बता दें, मातृ और शिशु मृत्यु दर को शून्य करने के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए Jharkhand सौ फीसदी संस्थागत प्रसव की योजना पर आगे बढ़ रहा है। इसके लिए किसी भी माता का बाहर प्रसव नहीं हो, इसका ध्यान रखने का निर्देश अपर मुख्य सचिव स्वास्थ्य ने स्वास्थ्य विभाग के पदाधिकारियों को दिया है। बिहार की तर्ज पर Jharkhand में भी जातीय जनगणना। बिहार में राज्य स्तर पर जातीय जनगणना शुरू होने के बाद अब राष्ट्रीय जनता दल ने Jharkhand में जातीय जनगणना कराने के लिए सरकार पर दबाव बनाना शुरू कर दिया है। Jharkhand राष्ट्रीय जनता दल के प्रदेश उपाध्यक्ष राजेश यादव ने मुख्यमंत्री Hemant सोरेन से यह मांग की है कि राज्य की अनुमानित बावन से पचपन प्रतिशत ओबीसी आबादी की इच्छा के अनुरूप राज्य में जातीय जनगणना कराई जाए और मुख्यमंत्री खुद इसकी घोषणा करे। सरकार में शामिल राष्ट्रीय जनता दल द्वारा जातीय जनगणना की मांग तेज कर देने से Jharkhand मुक्ति मोर्चा और Jharkhand कांग्रेस के नेता असमंजस की स्थिति में दिख रहे हैं। Jharkhand कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर इस मुद्दे पर सिर्फ इतना कह पाते हैं कि हम लोगों ने भी पहले इस मुद्दे पर कहा था, अब आगे चर्चा करने के बाद ही कुछ कह पाने की स्थिति में होंगे। तो हर मुद्दे पर बढ़ चढ़कर बोलने वाले Jharkhand मुक्ति मोर्चा के नेता सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा कि जातीय जनगणना का क्या प्रैक्टिकल अप्रोच है, उसकी स्टडी करने की जरूरत है। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर की भाजपा नेता से होती है बात। Jharkhand कांग्रेस के प्रदेश अनुशासन कमेटी द्वारा पार्टी के दो प्रदेश महासचिव सहित पांच नेताओं को दल से छह वर्ष के लिए निष्कासित करने की अनुशंसा के बावजूद प्रदेश अध्यक्ष के खिलाफ उलगुलान करने वाले नेताओं का हल्ला बोल जारी रहा। जिन पांच नेताओं पर अनुशासन की ताजगिरी है, उसमें से चार नेताओं ने राज्य अतिथिशाला में संवाददाता सम्मेलन कर कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर को अक्षम प्रदेश अध्यक्ष करार देते हुए कहा है कि आज भी उनकी बात भाजपा नेता और पूर्व में प्रदेश प्रभारी रहे आरपीएन सिंह से होती है। उनके कॉल डिटेल से दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा।
धनबाद में कोरोना पॉजिटिव मिलने के बाद स्वास्थ्य विभाग सतर्क। आईआईटी आईएसएम का एक छात्र कोविड पॉजिटिव पाया गया है। वह शिकागो से दिल्ली और फिर दिल्ली से राजधानी एक्सप्रेस ट्रेन से धनबाद पहुंचा था। छात्र के कोविड पॉजिटिव आने के बाद स्वास्थ्य विभाग में हड़कंप मच गया है। एयर अथॉरिटी से विदेश से भारत आने वाले लोगों की डिटेल मंगवाने की बात स्वास्थ्य विभाग ने कही है। जिला सर्विस लाइन पदाधिकारी डॉक्टर राजकुमार सिन्हा ने कहा है कि विदेशों से भारत लौटने वाले लोगों की डिटेल मांग के लिए एयर अथॉरिटी को लिखा गया है। एयर अथॉरिटी से डिटेल मिलने के बाद यह साफ हो जाएगा कि विदेशों से कौन व्यक्ति हमारे Jharkhand और धनबाद में प्रवेश कर रहा है। गणतंत्र दिवस परेड दिल्ली में दिखेगी बाबा बैद्यनाथ मंदिर की झांकी। इस वर्ष दिल्ली के गणतंत्र दिवस परेड में बाबा बैद्यनाथ मंदिर की झांकी आकर्षण का केंद्र होगी। इस पर कल से काम शुरू हो जाएगा। Jharkhand से बाबा बैद्यनाथ मंदिर की झांकी के अलावा पाइका नृत्य को भी शामिल किया गया है। बता दें, देवघर वासियों के लिए खुशखबरी है, इस साल देश की राजधानी दिल्ली में गणतंत्र दिवस के परेड में बाबा बैद्यनाथ मंदिर की झांकी देखने वाली है। Jharkhand से इस बार बाबा बैद्यनाथ मंदिर की झांकी को स्वीकृति मिली है। बता दें कि झांकी को आकर्षण बनाने के लिए कलाकारों की टीम दिल्ली निकल चुकी है। दिल्ली में 26 जनवरी की परेड में बाबा मंदिर की झांकी के साथ पाइका नृत्य भी मुख्य आकर्षण का केंद्र होगा। धन्यवाद।